हेलो दोस्तों, अब आपका aadhar card एक नए अवतार में आ गया है। जी हाँ दोस्तों, अब आपका आधार PVC card पर प्रिंट होकर कुछ इस तरह दिखेगा। यह बिल्कुल एटीएम कार्ड के जैसा होगा। आप अपने आधार PVC card को अब ऑनलाइन ऑर्डर कर मंगवा सकते हैं। इस कार्ड को बनाने के लिए आपको पचास रुपये का खर्च देना होगा। नया आधार PVC card पाने के लिए आपको Uidai की ऑफिशियल वेबसाइट www.uidai.gov.in पर विजिट करना होगा। यहाँ सबसे पहले आपको माई आधार पर आना है, फिर आपको यहाँ गेट आधार सेक्शन में आना है। यहाँ आपको नीचे की तरफ Order Aadhar PVC Card का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब आपका aadhar card पहले से कहीं ज़्यादा ड्यूरेबल होगा। इसके बारिश में गीला होने, कटने या फटने की चिंता करने की ज़रूरत नहीं होगी। यह पहले से कहीं ज़्यादा कन्वीनियंट होगी। यह आपके एटीएम या डेबिट कार्ड की तरह आसानी से वॉलेट में आ जाएगा। इसमें सुरक्षित क्यूआर कोड दी गई है। अब आपका Aadhaar card latest security feature से लैस होगा। सिक्योरिटी फीचर में hologram, guilloche pattern, ghost image और माइक्रो टेक्स्ट होगा। इस आधार PVC card को पाने के लिए आपको पचास रुपया चुकाना होगा, जिसमें जीएसटी और स्पीड पोस्ट का खर्च भी इंक्लूड होगा। नया आधार PVC card पाने के लिए आपको यहाँ अपने aadhar card का बारह डिजिट का आधार नंबर टाइप कर देना है। यदि aadhar card नहीं है तो आपको यहाँ सोलह डिजिट का वर्चुअल आईडी नंबर डाल देना है। यदि आधार नंबर और वर्चुअल आईडी नंबर नहीं है तो आपको यहाँ अट्ठाईस डिजिट का आधार एनरोलमेंट आईडी नंबर डाल देना है। मेरे पास aadhar card है तो मैं यहाँ पर बारह डिजिट का आधार नंबर टाइप कर देता हूँ। फिर यह सिक्योरिटी कोड यहाँ इंटर कर देना है। फिर सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। यदि आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है तो आपको my mobile number is not registered कि इस बॉक्स को टिक कर देना है। फिर यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर टाइप कर देना है और फिर सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। सेंड ओटीपी पर क्लिक करते ही आपके मोबाइल पर छः डिजिट का ओटीपी कोड आ जाएगा। इसकी वैलिडिटी दस मिनट तक रहेगी। इस ओटीपी कोड को इंटर करने के लिए आपको स्क्रॉल करके नीचे चले आना है। अब उस ओटीपी कोड को यहाँ इंटर कर देना है। फिर इसकी टर्म्स और कंडीशंस को एक्सेप्ट कर लेना है और फिर सबमिट कर देना है। यदि आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है तो सबमिट के बटन पर क्लिक करने के बाद स्क्रीन पर आपके PVC Aadhar card का प्रीव्यू दिखाई देगा, पर वहीं नॉन रजिस्टर्ड मोबाइल यूजर को यह प्रीव्यू देखने को नहीं मिलेगा। अब आपको मेक पेमेंट पर क्लिक कर देना है। मेक पेमेंट पर क्लिक करने के साथ ही आपको पेमेंट गेटवे में रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा। यहाँ आपको आधार PVC card के लिए पचास रुपये की फ़ीस पेमेंट करनी होगी। यहाँ आपको अपना पेमेंट ऑप्शन चुन लेना है।
आप payment credit card, debit card, net banking या यूपीआई के थ्रू कर सकते हैं। आज हम नेट बैंकिंग के थ्रू पेमेंट करने वाले हैं, इसीलिए हम नेट बैंकिंग को सेलेक्ट कर लेंगे। अब आपको यहाँ से अपना बैंक सेलेक्ट कर लेना है। मैं यहाँ से State Bank of India select कर लेता हूँ। यदि इनमें से आपका कोई बैंक नहीं है तो सर्च फॉर your bank पर क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आपको अपने बैंक का नाम टाइप करके सर्च कर लेना है। हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के थ्रू पेमेंट करने वाले हैं तो हम यहाँ से बैक चले आएंगे। फिर हम नेट बैंकिंग को सेलेक्ट कर लेंगे। फिर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया पर क्लिक करके प्रोसीड के बटन पर क्लिक कर देंगे। अब हमें यहाँ अपना यूज़र नेम और यहाँ पासवर्ड डालकर लॉगिन के बटन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर पेमेंट की डिटेल्स आ गई है। हम इसे कंफर्म कर देंगे। हम इसे दोबारा कंफर्म कर देंगे। अब हमारे मोबाइल पर आठ डिजिट का हाई सिक्योरिटी कोड आ गया है। हम उसे यहाँ इंटर करके कंफर्म की बटन पर क्लिक कर देंगे। हमने पचास रुपये की फीस सक्सेसफुली पेमेंट कर दी है। इसकी रिसिप्ट भी यहाँ आ गई है। हम इस रिसिप्ट को डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसके लिए हमें स्क्रॉल करके नीचे चले आना है। यहाँ डाउनलोड पेमेंट रिसिप्ट का एक ऑप्शन मिल जाता है। इस पर क्लिक करके हम इसे डाउनलोड कर लेंगे। इस रिसिप्ट के अलावा 28 डिजिट का सर्विस रिक्वेस्ट नंबर भी हमारे मोबाइल नंबर पर एसएमएस के थ्रू भेज दिया गया है। अब पाँच दिन के अंदर Aadhar PVC card speed post के जरिए हमारे घर तक पहुंचा दिया जाएगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में यहीं तक। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.